स्टूडेंट आपको जो प्रीवियस वीडियो था उसमें हमने intersection ऑफ प्रॉपर्टी में टू प्रॉपर्टी बताया था। एक आपको आइडेम्पोटेंट रूल्स बताया था, दूसरा आपका था कॉम्यूटेटिव रूल्स, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको बताएंगे टू रूल्स बचे हुए हैं, associative identity rules, two rules बचे हुए हैं, तो इस वीडियो में आपको यही बताया जाएगा, ठीक है। तो आप उसको देख लीजिए, ठीक है, तो समझ में आएगा। अब देखिए ये आपका थर्ड रूल्स है, ठीक है। थर्ड आपका था associative रूल्स। तो associative रूल्स में क्या दिखाना था हमें, टू शो दिखाना था क्या कि ए intersection, ठीक है, A intersection B intersection C equal to A intersection B of intersection C, यही हमें प्रूफ करना था। तो इसे ये हमें दिखाना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमें प्रूव करना पड़ेगा। We have to show that, we have to show that, we have to show that, पहला आपको दिखाना पड़ेगा कि A intersection B intersection C is subset of A intersection B intersection C, ठीक है। फिर सेकंड दिखाना पड़ेगा ये वाला इसका सबसेट होगा, यानी कि A intersection B intersection C is subset of A intersection B intersection C, ठीक है। ये हमें क्या करना पड़ेगा, प्रूव करके दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसके लिए एक एलिमेंट्स लेंगे, उसको एक्स को बिलोंग्स कराएंगे इसमें, ठीक है। तो हम एलिमेंट्स लेते हैं। अब हम लेते हैं एलिमेंट्स से x belongs to A intersection B intersection C, ठीक है। प्रूव करेंगे पहला ए एक्स बिलोंग्स करता है किसमें, A intersection B intersection C में, माना कि ये इसमें बिलोंग्स करता है, फिर हमें इसको बिलोंग्स करवा देंगे इसके अंदर, ठीक है। तो ये प्रूव हो जाएगा कि ये इसका सबसेट है। ये प्रूव करने का, ठीक है, किसी को सबसेट दिखाने का ये तरीका होता है। तो हम क्या करेंगे, अब एक्स बिलोंग्स करता है इसमें, तो या हमें implies and is implied by A x belongs करेगा ए में, intersection है एंड लगाएंगे, ठीक है, एंड एक्स बिलोंग्स करेगा बी में, उसके बाद intersection सी, ठीक है, बी intersection सी में। एंड ये आपका फिर क्या होगा, एक्स बिलोंग्स करेगा ए में एंड एक्स बिलोंग्स करेगा बी में, intersection लगा तो हम लगाएंगे intersection, ठीक है, एक्स बिलोंग्स करेगा सी में भी। फिर अब इन दोनों को साथ लेंगे, फिर एक्स बिलोंग्स कराएंगे हम ए एंड एक्स बिलोंग्स करता है बी में, इसको हम लेंगे साथ, फिर इसको कर देंगे एंड एक्स बिलोंग्स करता है सी में। यहाँ तक समझ में आया होगा, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, अब देखिए एक्स बिलोंग्स करता है ए में एंड एक्स बिलोंग्स करता है बी एंड एक्स बिलोंग्स करता है सी में। अब एक्स बिलोंग्स करेगा ये, इसको दोनों को लेंगे तो एक्स बिलोंग्स करेगा किसमें, ए intersection बी में, ठीक है। इसका मतलब इसको इसको इस प्रकार लिख सकते हैं ना, एक्स बिलोंग्स करता है किसमें, ए intersection बी में, एंड एक्स बिलोंग्स करेगा सी में, फिर एक्स बिलोंग्स करता है सी में। फिर इसे क्या लिखेंगे कि एक्स बिलोंग्स करेगा A intersection B of intersection C में, ठीक है, एंड लगा है, फिर इसे लिख देंगे इस प्रकार, तो एक्स बिलोंग्स करता है A intersection B of intersection C, इस प्रकार हुआ।
तो फिर इससे हम क्या मिला, so A intersection B intersection C is subset of A intersection B of intersection C, ठीक है, एंड ठीक है, फिर इसको लेंगे तो ये मिल जाएगा हमें, यानी कि आपका हुआ A intersection B of intersection C subset of A intersection B inter B intersection C, ठीक है। तो हमने क्या किया, पहले वाले को एंड सेकंड वाले को प्रूव किया कि ये A intersection of B intersection C is subset of A intersection B of intersection C, and second prove किया A intersection B of intersection C subset of A intersection B of B intersection C, ठीक है, हमने दोनों को प्रूव किया। तो देयरफॉर अब क्या होगा, फिर दोनों से मिलाने पर क्या हुआ, ये प्रूव हो गया ना कि A intersection B intersection C equal to A intersection B of intersection C, ठीक है, ये हमें क्या हुआ, प्रूव हो गया। तो इस प्रकार से आप इसे प्रूव करेंगे, ठीक है, ये हुआ। उसके बाद आपका क्या आता है, उसके बाद आपका आता है identity रूल्स, ठीक है, क्या आती है, identity रूल्स। तो हम बता रहे हैं identity रूल्स में, देखिए ये आपका फोर्थ हटा, ठीक है, identity रूल्स। इसमें क्या था आपका identity रूल्स में, इसमें आपका था कि हमें दिखाना पड़ेगा, ठीक है, पहला था, दो थे, एक पहला था आपको दिखाना पड़ेगा to show A intersection phi equal to phi, ठीक है, किसी का हम फाई के साथ intersection कराएंगे तो हमें फाई मिलेगा, ठीक है। और सेकंड आपको प्रूव करना था to show A intersection union equal to A, ठीक है, हमें ये प्रूव करना था। और हम पहला प्रूव करना है इसमें, देखिए पहला क्या करना है कि intersection फाई को दिखाना फाई के बराबर, ठीक है, तो to show A intersection phi equal to phi. तो हमें एक चीज़ ये जानते हैं, चूँकि ये फाई जो होता है सबसेट होता है ए का, ठीक है, फॉर ऑल ऑफ ए, प्रत्येक ए के लिए फाई क्या होता है, सबसेट होता है, ठीक है। प्रत्येक समुच्चय, कोई भी समुच्चय लिया जाए तो फाई उसका क्या होगा, सबसेट होगा सदैव, ठीक है। तो इसलिए A intersection फाई किसके बराबर होगा, फाई के बराबर। चूँकि हम किसी भी समुच्चय का फाई के साथ कराएंगे तो क्या मिलेगा हमें, फाई मिलेगा। यानी कि ये फिगर्स देखिए, समझिए, जैसे आपका ये फिगर है तो ये आपका समुच्चय ए है जिसमें दस एलिमेंट्स हैं, ठीक है। अब फाई क्या होता है, जिसमें कोई एलिमेंट्स यानी elements, number of elements zero, यानी कि जब इसके साथ उभयनिष्ठ कराएंगे तो इसमें जब एलिमेंट्स है नहीं तो क्या उभयनिष्ठ होगा, यानी कि कुछ उभयनिष्ठ नहीं होगा, यानी कि इसके intersection में कोई अवयव नहीं आएगा, यानी कि ये क्या होगा, A intersection फाई किसके होगा, फाई के बराबर होगा। ये ही समझने वाली इसमें बात है, ठीक है। और उसके बाद आपका, आपका सेकंड क्या है, मैं दिखाना है to show that A union A equal to A. तो ए यूनियन, चूंकि ये जो ए होता है, प्रत्येक ए जो होता है सबसेट होता है यूनियन का, ठीक है, प्रत्येक ए जो होगा ये सबसेट होगा किसका, यूनियन का। देखिए ये जो प्रत्येक ए होता है सबसेट होता है किसका, यूनियन का, प्रत्येक ए। चूँकि ये यू क्या होता है, यूनिवर्सल क्या होता है, यूनिवर्सल सेट होता है।
ये सेट होता है।
तो ये ए जो होगा सबसेट होगा यूनिवर्सल सेट का, चाहे जो ए लीजिए, ये किसका होगा, यूनिवर्सल सेट का क्या होगा, सबसेट होगा। जब ए इसके अंदर समाहित है तो हम ए intersection you निकालेंगे तो किसके बराबर, ए के ए के बराबर निकलेगा। यानी कि ये आपका हुआ पूरा यूनिवर्सल सेट जो आयत किया जाएगा, ये आपका होता है यूनिवर्सल सेट, ठीक है।
आयत की तरह प्रदर्शित के।
जब हम आपको वेन डायग्राम बताएंगे तो उसमें ये बताएंगे। तो ये आपका क्या होता है, आयत से हम कि इसको यूनिवर्सल सेट को प्रदर्शित करते हैं, ये आपका हुआ सेट ए। अब इनका intersection निकालेंगे तो यही तो ए आएगा, यही कॉमन है तो यही आएगा, यानी कि किसके बराबर होगा, ए के बराबर होता होगा। यही आपको प्रूव करना था, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसे प्रूव किए, ठीक है। Associative rules and identity rule, two rules आपको हमने पहले ही बताया है, तो उसको आप इसे प्रूव कर लीजिएगा, ठीक है। तो सो हम यहीं पर वीडियो एंड करेंगे एंड सेकेंड वीडियो में आपको हम ये बताएंगे distribution of union over intersection, ठीक है। Distribution of union over intersection and distribution of intersection over union, ये टू रूल्स आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो ठीक है, फिर वीडियो एंड करते हैं।
इस चैनल से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट एवं शेयर कीजिए।